अगर आप एक blogger हैं तो आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि blogging से online income की जाती है और आप नहीं जानते हैं तो आप जान लिए कि आप blogging से online income कर सकते हैं लेकिन blogging से online income वही blogger कर पाते हैं जिनके blog पे अच्छी traffic होती है खासकर organic traffic आपके blog पे अच्छी traffic नहीं है खासकर organic traffic तो अगर आप एक normal blogging कर रहे हैं और अपने blog से जो आप 2 महीने या 4 महीने में जो कमाएंगे अगर आप उसकी जगह पे event blogging कर रहे हैं और event blogging से आप अच्छी traffic लाके आप उससे 4-5 दिनों में उतना कमा सकते हैं जितना आप उस पे 3-4 महीने में कमाएंगे तो guys आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि event blogging क्या है event blogging की सुरुआत कैसे की जाती है event blogging कैसे सुरू कर सकते हैं आप और साथ ही ये भी बताने वाला हूँ कि event blog कैसे कमाई की जाती है तो जानने के लिए देख तेरे इस वीडियो को नमस्कर दोस्तों मैं हूँ विकास कुमार सिंग और स्वागत करता हूँ आप सभी का आज के इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं कि इवेंट ब्लॉग क्या है अगर आप किसी इवेंट को या किसी होली डे को टारगेट करके या फिर कुई Facebook है उसको टारगेट करके अगर आप बलॉग बनाते हैं तो वैसे ब्लॉग को हम इवेंट ब्लॉग कहते हैं और ब्लॉगिंग करने का जो प्रोसेस करना होता है कि किस इवंट के लिए आपको ब्लॉग बनाना है जैसे कि to be a किस जब पहले करना होता है कि किस पड़िकुलर इवंट के-लिए आपको ब्लॉग बनाना चाहते हैं वो इवेंट कर से ज्यादे सर्च होते हैं उस प्रेश्टिवल से एधे वैंट से रिलेटेड को सबसे ज्यादे यूजर सर्च होता है तो आपको keyword research करना और उसी keyword को target करना है इसके बात आप डोमेंट में डिसाइड करना है आपको वह मेरे लेना है जो आप सेलेक्ट खर準備 सेलेक्ट करें बोले करें तो इसे इवना वीमuego निसक दडॉकमें डॉकली सकते हैं उसे रेंक कराना है तो आप आप ले ले और यह ध्यान रखना है कि उस डॉमेन में ठीक है वह वर्ड आना चाहिए जैसे अगर आप दिवाली के लिए रहे तो हैपी दिवाली 2019 का ले या 2018 का ले ठीक है अगर माली जे 2018 साल चल रहा है तो 2018 के लिए हैपी दिवाली 2018.info.in.com जो भी आप लेना चाहते हैं लेकिन ध्यान रखना है कि वह वर्ड उसमें जो keyword आपका है वह वर्ड पूरा domain के अंदर होना चाहिए domain name में ठीक है उसके बाद जब आप domain name खरीद लेते हैं तो आपको अपना blog setup करना है आप blog को wordpress पे भी setup कर सकते हैं अगर आपके पास hosting है तो आप अपने wordpress का यूज करक आपके custom domain name आपने लिया है वो यूज कर सकते हैं और उसके भी आप event blog बना सकते हैं तो अब आपका event blog बन चुका है अब आपको क्या करना होता है आप आपको उसके लिए SEO करना है यानि कि उसे rank कराना है Google में या फिर Yahoo में या Bing में जो भी search engine है उसमें rank कराना है ताकि उसके traffic और traffic नहीं बहुत जादे traffic आए ताकि आपकी उससे अच्छी earning हो तो SEO करने के लिए आपको main main चीजे हैं जैसे कि आपको backlink जादे से जादे backlink बनाना है क्योंकि जब आप event blogging करते हैं तो जो भी event होता है उस date से पहले आप event blog बनाते हैं 3-4 महीने 6 महीने पहले से सुरू करत हैं तो उस 6 महीने के अंदर में आपको जादे से जादे backlink बनाना है उसके अलावा social share करने है जैसे social facebook हो गया Twitter है LinkedIn है Google Plus है इन सब पे share करना है जादे से जादे ताकि उसका जो है backlink बनता रहे है और जादे से जादे लोगों को जानकारी हो ताकि उस particular event से पहले लोग आपके event blog पर event site पर visit करें ठीक है तो यह हो गया कि आपने SEO कर रहे है आप event blogging के लिए उसके साथ ही आपको advertisement program चलाना है advertisement code add करना है अपने blog पर event blog पर ताकि आपकी earning होगी यानि कि जब आप event blog बना रहे हैं तो आप औरन करें तो आपको क्या करना है कि उस event blog पर आपको code लगाना है अगर आपने adsense एप्रूब कराया हुआ है तो adsense का code लगा सकते हैं अगर आपके पास media.net है तो media.net का code लगा सकते हैं इसके अलावा जैसे कि पीडिवर्टीजर है या फिर आपको चीतिका है या फिर कोई भी यह ठीक है जो भी publisher है जो भी advertisement का आपके पास publishing code है वह आप उस अच्छी earning कर सकते हैं कि event blog को अगर आप rank करा लेते हैं तो उसके कम time में बहुत जादे traffic आती है और उससे आपको काफी अच्छी traffic होती है अगर आप YouTube पे भी देखेंगे या फिर अगर आप किसी का event blog की earning देखेंगे तो आप देखेंगे कि कम समय में बहुत जादे कमाई कर पाते हैं तो इसका main reason यही है कि उस event से पहले काफी लोग उस site पे visit करते हैं और यह time में बहुत जादे लोग का visit होने से बहुत जादे click होता है और click होने से आपके site पे अच्छी खासी earning हो जाती है तो यह रहा कि event blog कैसे शुरू की जाती है तो guys यह तो क्या कि event blog कैसे सुरू करते हैं अब बात करते हैं कि event कैसे choose कर सकते हैं यह मैं बताने वाला हूँ सब्सक्राइब iCling करें जयसके और निवाली तो इश्टीवल को तार्गेट करते हैं। इसके अलावा जो है new launches, कोई चीज लाँच होने वाली है, कोई offer आने वाला है, या कोई specific launches होने वाली है, तो उससे related भी आप event blog बना सकते हैं, दो, तीन महीने, चार महीने पहले और उससे rank करा सकते हैं, ठीक है, उसके अलावा जो है आप sports, sports यानि की IPL game होने वाला है, world cup होने जो special हो, उससे related आप blog बना सकते हैं, तो ये सारी चीज़े है, other में हो गया कि कोई special day है, जैसे happy independence day है, republic day है, या फिर कोई और specific day है, जिसको लोग searches करते हैं, तो उससे related आप event blog बना सकते हैं, तो ये घडिका है, जिससे आप ये particular मतलब कह सकते हैं, कि field है, जिसमें आप event blog बन सकते हैं, तो guys, उमीद करता हूँ कि आप सारी जानकारी आपको मिल चुकी है, कि event blog क्या है, कैसे सुरू कर सकते हैं, कैसे decide कर सकते हैं, कौन सा event लेना है, कौन सा event select करना आपको, और कैसे event blog से earning होती है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो इसे like करिए, अपने friends क साथ सेर कर दीजिए, और अगर चैनल के नए हैं, तो महरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो मैं इसी तरह की जानकारी आप लोगों के लेकर आता रहता हूँ, तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, नई जानकारी के साथ, धन्यवाद, झाल कर दो मिलते हैं, तो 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 मिलते हैं